वेलकम दोस्तो आज वीडियो में जानने वाले हैं सेंसर के चेकिंग के बारे में जानते हैं सेंसर जो हैं एक इंपोर्टेंट पार्ट से कम्पोनेंट है इलेक्ट्रोंिक है जो PCV को AC को आटोमेटिक तरीके से रन कराता है यह सेंसर जो रहता है इनोटर आधी हो गया split हो गया, dx हो गया, central हो गया, सभी AC में यह जो sensor आपको देखने को मिलते हैं, तो यह sensor का कारी क्या है, कैसे चेक करते हैं, सही है, खराब है, यह कितना temperature पर कितना ohms resistance हो करता है, और कितना temperature पर क्या effect होता है, यह video में AC के बारे में जानने वाले हैं, तो अब देशकते रहेंगे हमारे पास से एक sensor है, और थर्मा मीटर है, और डिजिटल मीटर है, तो अभी हम इसे चेक करेंगे, आपको दिखाएंगे, कितना temperature पर, resistance का कितना रहता है, कितना बढ़ता है, और कितना घड़ता है, ठंडा करने पर, और गरम करने पर, तो हमारे पास देशकते रहेंगे, य पर रखेंगे, या वी टू के, टू हंडेट के, जो भी आपके रहता है, रजिटेंस जो किलो उम्स रहता है, उस पर रख करके, इसे हमें चेक करना है, तो अब देसकते रहेंगे, यहां पर इसे हम नॉर्मली चेक कर रहें, नॉर्मल जिसे की sensor का wire इसे काट लिया गया है, क्योंकि इसमें अदर connector रहता था, थिंबल था यह connector, तो अब पर प्रॉपर सही तरीके से नहीं लगा पाते हैं, तो इसलिए हमने काट लिया है, जिसे हम आपको अच्छी तरह से प्रेट कली दिखा पाएं, तो अब देसकते रहेंगे, यह जो sensor है, यह pipe sensor है, क्योंकि यह metal क है, मैटल का है, तो अब पाइब sensor लगा सकते रहेंगे, तो इसका temperature देसकते रहेंगे, खिरना अभी आपको co करता है, रेजिट does अभी देसकते रहेंगे, air, गरम पानी का टंप्रेचर दे सकते रहेंगे 35 36 दे सकते रहेंगे 37 डिग्री टंप्रेचर नियरबाई सो कर रहा है वो टाइम में रेजिस्टेंस भी दे सकते रहेंगे 6 हो गया पहले ज्यादा था एक त अब बेस हो गया थर्टी एट पानी का टंपरेचर है ठलमल टम्प्रेचर था अबने किगए ईसला गर्म किया तो ताइम इसका वैलु अधसा एड़ो说 सक्वाणा सुछ इसका कि दे सकते रहेंगे बढ़ना चालू हो गया तो किदना ठंडा टंप्रेचर है यह भी हम आपको दिखाएंगे तो अब यह सकते रहेंगे अठारा डिए टंप्रेचर से गता रहा है थर्मामीटर पर पानी का टंपरेचर सो कर रहा है बारत डिली टंपरेचर पर जो रेजिस्टेंस का वेलू जो है सेंसर का वेलू है 15 और ज्ञादा हो रहा है तो कंडिशन में सही माना जाएगा अगर इसे स्टार्ट होने में टाइम लग सकता रहेगा उष से स्टार्ट करने में नई हो Gods चुछ उसे क 쿠इब करते रहेंगे यह जोbrarरों कोLEY कर नहीं करता है यह जो आई साथा उसके लिए लिए कि फ्रोस्ट कर नकी करने के लिए जो पous together उसके लिए यूजड किया जाता है यह जो रूम सहसरा था देखाएंगे तो उब धेसकते रहेंगे दो करना है अभी वापस हम गर्म कर रहा है तो देसकते रहें है तो ताइप में कर रहें है तो ताइप में था धाइट गडिरी टम प्रेचर था अभी जो इसका टमप्रेचर जादा था तो बैसिक कुछ इस तरह से चेक कर सकते रहेंगे या फिर कई बार हम साइट पर जाते हैं गरम पानी यह ठंडा नहीं रहता है उससे हम क्या कर सकते रहेंगे नहीं लुक्त करें लेंगे तरीक बताएंगे किसतर से कर सकते रहेंगे अब यह जो है रूम टंपरिचर सेंसर है पहले हमारे जो पाइज जो सेंसर था उसका वायर काटा था जिससे अम असानी से लगा जो चेज़ जो रहता है लीड रहता है उसके लगा दिया था बट्राप देसे तेरे से नर्मल सेंसर जो रहेगा एसी मूझ होता है यह संसर जो है इसका घंफ लंपरेचर जो है कम जबड़ा होता हुआ है तो टाइम में इसका वेलु जो रहता है कम और box जो बाढ़ेते हुए मैं इसके पहले पाइप तमपरच्र चैसर रहे चेक किया जड़ा रहा है जो आई जए जाता रहा है मैंइस में यहां पर विद्य सकते रहें भी कनेक्ट कर लिया गया है तो इसको नॉर्मल 27 रोम टंपरचर 27 पर देशकते रहेंगे फोर ओम्स रिच्टेंस जो कर रहा है सेंसर का अभी से गरम करते हैं तो तो कितना रिच्टेंस वैलू होता है तो देशकते रहेंगे गरम करने पर यह कम हो रहा है अब देश सकते रहेंगे तीन हो गया निरबाइ इसका ज्यादा नहीं बढ़ेगा यह जो है तीन हो गया है और क्योंकि यह 30 अब 27 था 27 नॉर्मल टंपरेचर एसी का जो रहता है और फ्लोर जो रहता है नॉर्मल अमारे 25 25 या फिर 22 नेरबाइ रहता है तो अभी 27 यह पानी का टंपरेचर भी साइद में भी कम हो गया है पहले 38 तक गया था क्योंकि हमने इसको थोड़ा टाइम लगाया है तम एक नेरब तो टाइम बहता है अभी से थंडा करते हैं दे जैसकते रहेंगे यह यह 3 oms रोकर रहा है गरम किया गया है तो वापस पानी की ठंपरेचर दिखाते हैं तो इससाब हम आपको दिखाएंगे आगे इसमें किना चिल्ड होता है किना टंप्रेचर बढ़ता है तो आप देसकते रहेंगे इसे ठंडा कर रहें तो वापस इसका टंप्रेचर देसकते रहेंगे रिश्टियंस जो है बल्ड रहा है अब देसकते रहेंगे ठंडा होने पर इसका रिश्टियंस का वैलू जो है तो नोर्मल डिफाल जो सेट रहता है तो टाइम में इसका 20 पानी का टंपरेचर जो है ठंडा है ज्यादा उसे आपसे नॉर्मल है तो यहां पर थर्मोमीटर नहीं दिख पा रहा है कितना है नियर्बाइब पहले हमने दिखाया तो आपको इसमें तो बढ़ गया रहेगा तो टाइम में अब दे सकते रहेंगे और सेवन हो रहा है सेवन टंपरेचर यहां पर सो कर रहा है यही जैसे कि हमारा 25 डिगरी टंपर यह हमारा हो जाएगा टेन के या नाइन के ओं सो करेगा तो बेसी कोई सब्सक्राइब तो आपको इनफार्मेशन मिला रहा है इसी तर से और जानकारी के लिए हमसे जूए रहे हमारे चैनल सब्सक्राइब पर यहां जो बेल आता है आ नोटिफिकेशन आता है उसे आउन जरूर करें यह वीडियो हमारा दिखाने का मक्सद देए था जो लोग जान सके किना टंपरिचर पर किना प्रेसर होता है तो यह वीडियो का फिट्वाइक दीजिए कुछ आनकारी मिला या नहीं मिला आगे क्या चीज के बार में और जा जादा ले सकते रहेंगे और यह वीडियो का फिट्वाइक दीजिए कुछ जानकारी मिला या नहीं मिला यह वीडियो लंबा हो जो हो गया है बट हमने कोशिस की दिखाने के लिए एजांपल के लिए वीडियो हमारा एक मिलेट में बता सकते थे जो नॉर्मली तुरक के से इस तरह से चेक करते हैं कम ज्यादा टंपरिचर होता है तो आज आपका दिन सुबो तैंक यू फर वाचिंग